हेलो एवरीवन, जय हिंद, नमस्कार, welcome you all to mission competition. आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले आप सभी को राधे राधे, जय श्री राम। सो देखिए, BSPHCL के संबंध में एक इंपॉर्टेंट अपडेट आ रहा है और ये इंपॉर्टेंट अपडेट है एग्जामिनेशन डेट को लेके। देखिए, TCS के बारे में बार बार ये क्वेश्चन उठ रहा था कि TCS के द्वारा जो मतलब BSPHCL के द्वारा जो टेंडर TCS को दिया गया था वो कैंसिल कर दिया गया, कैंसिल कर दिया गया। बहुत से छात्र ऐसे सवाल उठा रहे थे, लेकिन हाँ अब फाइनल हो गया, TCS इसका परीक्षा लेने जा रहा है। बात करते थे कि TCS exam कब ले सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को मालूम होगा कि देखिए ये जो एग्जामिनेशन है ये CBT होने वाला है, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है। और लगभग देखिए इसमें लगभग साढ़े तीन लाख से चार लाख छात्रों ने इसमें फॉर्म भरा हुआ है। तो इसका जब एग्जामिनेशन भी होगा तो इसको करवाने में एटलीस्ट कम से कम मान के चलिए कि सेवन टू एट डेज़ का समय जाएगा, इतना समय मान के चलिए, यानी कि सात से दस दिन के आसपास का समय लगना है साढ़े तीन चार लाख छात्रों को परीक्षा कराने के लिए। तो दिन भी ठीक ठाक से चाहिए। अब इसमें बात करते हैं, देखिए TCS जो है ऑब्वियसली आप सब जान रहे हैं पैन इंडिया लेवल पे एग्जाम लेता है, यानी कि एसएससी जो केंद्र सरकार का है उसका चाहे एमटीएस का परीक्षा हो, सीजीएल हो या सीएचएसएल हो, सारा परीक्षा ये TCS ही कंडक्ट करवाता है। तो इनके पास भी समय होना चाहिए। तो सारा एकदम डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले आप लोगों को मैं बता दूं, देखिए छब्बीस सौ पदों पे ये बहाली आई हुई है, ठीक है ना। और पद कैसे कैसे क्या क्या है देख लीजिए। तो देखिएगा बीस जून से जो है फॉर्म भराना चालू हो गया था, ठीक है, इस बात का आप सभी को मालूम है। और नेक्स्ट मंथ जो है यानी कि जुलाई उन्नीस तक जो है प्रॉपर पूरा फॉर्म भराए कंप्लीट हुआ है। उसके बाद भी बीच में एक न्यूज़ आ रहा था कि फॉर्म भराने के लिए यानी कि रीओपन पोर्टल किया जाएगा। अब रीओपन जो पोर्टल की बात हो रही थी वो किस बात पे हो रही थी कि देखिएगा जो सिक्सटी फाइव परसेंट रिजर्वेशन वाला मामला था वो सारा बात पे है। तो पेपर कटिंग का भी न्यूज़ अभी हम दिखा देंगे और सब कुछ डिटेल में बात करेंगे। देखिएगा टेक्नीशियन ग्रेड का यहाँ पे दो हज़ार पूरा सीट है, जनरल ई डब्ल्यू एस सब मिला के। जूनियर क्लर्क का तीन सौ सीट है, जूनियर अकाउंट्स क्लर्क का, ठीक है। और सो ऑन कॉरस्पॉन्डेंट क्लर्क डेढ़ सौ है, स्टोर असिस्टेंट अस्सी है और जूनियर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर चालीस है। ये आपका पूरा टोटल सीट मैंने यहाँ पे दिखा दिया, ठीक है। अब देखिए हम टोटल आपके साथ बात करते हैं, वो जो अखबार में पहले जो न्यूज़ आया था वो देख लीजिए। तो I hope आप सभी को ये वाला न्यूज़ याद होगा, छब्बीस सौ से अधिक पदों पर बहाली जो है बिजली विभाग में आई हुई है, ठीक है, और फिर से आवेदन किए जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे जो मामला था ये न्यूज़ देखिएगा कि बिजली कंपनी में छब्बीस सौ से अधिक पदों पर बहाली आई हुई है, ठीक है, लेकिन आरक्षण मामला चलते अटक गया है मामला। ये वाला न्यूज़ आप सबने देखा होगा, ठीक है, मैंने सबको बताया था। अब यहाँ पे देखिए जो आरक्षण का जो मामला था इसमें एक्चुअली हाई कोर्ट कैंसिल कर दिया सिक्सटी फाइव परसेंट वाला। सुप्रीम कोर्ट में ये सारा मामला गया, सुप्रीम कोर्ट ने बोला पैंसठ परसेंट हम सुनवाई करेंगे नहीं, पचास परसेंट पे ही अभी पुराना वाला हम रखेंगे, बाकी जो है सिक्सटी फाइव परसेंट वाला पे आप अपना दलील वगैरह दीजिए, अगर हम सहमत हुए हैं तो फिर शायद आपके पक्ष में हम फैसला सुनाते हैं। अभी इसमें बहुत लंबा प्रोसीजर जाएगा, दस सितंबर से सारा ये सुनवाई स्टार्ट होने वाला है, तो अभी टाइम है, ठीक है। फिर गवर्नमेंट ने बोला पचास परसेंट जो है अब हम लागू कर देंगे। तो अब सीधी बात हो गई कि यहाँ पर री एग्जामिनेशन का मामला खत्म हो गया, अब एग्जाम की बातें हो रही हैं एग्ज़ाम की बातें कि एग्ज़ाम कब हो सकता है। अब देखिए ये एक नोटिस ही आया था, ये एसएससी का नोटिस है, ठीक है, और ये काफ़ी रिलेटेड है क्योंकि TCS परीक्षा लड़ा इसलिए हम दिखा रहे हैं आपको। तेरह तारीख को ये नोटिस आया था, तेरह अगस्त को, ठीक है, ये एसएससी का नोटिस है। यहाँ पे बोला जा रहा है कि एमटीएस का जो परीक्षा है वो तीस सितंबर से स्टार्ट होगा और चौदह नवंबर तक चलेगा, ठीक है ना। तीस से स्टार्ट होगा, चौदह तक चलेगा। और यहाँ पे देखिएगा एक और नोटिस है एसएससी का ही, ये है सीजीएल का नोटिस है। और ये देखिएगा आठ तारीख को आया था, आठ अगस्त को आया था, जिसमें बोला गया था कि सीजीएल का जो परीक्षा है ये नौ सितंबर से स्टार्ट होगा और छब्बीस सितंबर तक चलेगा, यानी नौ से छब्बीस ये चलेगा सितंबर के महीने में सीजीएल चलेगा। और एमटीएस फिर जो है तीस सितंबर से स्टार्ट हो जाएगा, छब्बीस को खत्म होने के बाद तीन दिन का गैप देके, ठीक है, और फिर चौदह सितंबर नवंबर तक चलेगा। अब यहाँ पे बात आता है कि देखिए क्या ये जो परीक्षा है अपना BSPHCL का, ठीक है, क्या ये पहले हो सकता है, राइट? पहले यानी कि अगर हम बात कर ले क्या ये सितंबर के महीने में हो सकता है? देखिए सितंबर के महीने में पॉसिबल ही नहीं है, बिकॉज अभी BSPHCL के द्वारा कोई नोटिस आया नहीं है, ठीक है, कोई पॉसिबिलिटी यहाँ पे है नहीं। आप बात करते हैं देखिए नोटिस कब आ सकता है, मैं आपको फ्रैंकली बता देता हूँ, देख लीजिएगा सितंबर के महीने में, मैं आपको बता रहा हूँ सितंबर के महीने में नोटिस जो है थर्ड टू फोर्थ वीक के बीच में हंड्रेड परसेंट इसका नोटिस आ जाएगा परीक्षा का, ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और एग्जामिनेशन इसका कब हो सकता है, एग्जामिनेशन देखिए जैसा मैंने आपके साथ एक तरीके से इसका शेड्यूल ही शेयर कर दिया है, तो आयोग जो है यानी TCS जो है ये एक तरीके से पैन इंडिया लेवल का एग्जाम लेने के बाद फ्री हो रहा है आपका एग्जाम के लिए कब से, तो आपका एग्जाम के लिए फ्री हो जाएगा छब्बीस सितंबर से, ठीक है ना, छब्बीस सितंबर से यहाँ पे ये फ्री हो जाएगा। नौ सितंबर, अच्छा सॉरी माफ़ करिएगा, तो एम, ये हम सी एच एस एल का दिखा दिए, सॉरी सी जी एल का दिखा दिए, चौदह नवंबर के बाद से फ्री हो जाएगा, ठीक है। अब चौदह नवंबर के बाद से जो फ्री हो जाएगा तो आपके चांसेस फिर वहीं सोलह सत्रह नवंबर के बाद से बनते हैं परीक्षा के, ठीक है ना। तो आपके जो चांसेस हैं देखिए नवंबर के थर्ड टू फोर्थ वीक में आपका परीक्षा होने का हंड्रेड परसेंट चांस है। दूसरा बात, नोटिस आते ही आपको बिल्कुल भी मौका नहीं मिलेगा, एकदम क्विक एग्जाम लिया जाएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। नोटिस आते ही आपको आयोग बिल्कुल भी समय नहीं देगा, यानी BSPHCL आयोग और TCS आपको बिल्कुल टाइम नहीं देगा। अभी इनका सिर्फ शेड्यूल बिजी है, इस वजह से सारा दिक्कत हो रहा है, ठीक है ना। आप एकदम ही तैयार रहिए, नोटिस आते ही फटाफट एग्जाम लिया जाएगा। आई होप आपका सारा क्वेश्चन डाउट सब क्लियर हो गया होगा। कमेंट करके अपना राय हमारे साथ जरूर शेयर करिए। वीडियो चले वीडियो को लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए। जय हिंद।